एज चवदा से पचीश साथ और खास कर पारा तेरा और चवदा वो एज जब हम प्यूबर्टी में इंटर करते हैं प्यूबर्टी यानि कि योव नवस्ता इस एज में हमारी बोड़ी में कई सारे हार्मोनल चेंजेस होने लगते हैं जैसे कि हमारी आवास थोड़ी बाहरे होने लगती है अपोजेट जेंडर के लिए अट्रेक्शन बढ़ने लगता है एंशोट हमारा बच्पन खतम होने लगता है और हम बच्चे से एड़न्ड बनने लग जाते हैं कई सारे चीज़ें बहुत ही परिशान करती है कई सारे चीज़ेंसे बहुत ही डिस्ठ strongest होने लगते हैं हम अपोजेट जेंडर से इतने अट्रेक्ट हो जाते हैं कि हम सब बोच जाते है हमारी लाइफ का सिर्फ एक ही पर्पस होता है कि मुझे को मिलने चाहिए फिर मिलना चाहिए बाकी जिन्दगी में और कुछ भी नहीं और ये सब कुछ आपके साथ में होता है इस नोर्मल अच्छा अच्छी लोग का मन भटक जाता है तो फिर आप क्या जीस हो लेकिन वो लाइफ लेसना आजमाग को देने वाला मुझे लपक दो हजार साल पेले चानक की ने चंद्रगुपत को दिया था और यकीन मानिए ये जो एडवाइस है ये आपकी जिन्दगी बदल सकती है हजारों लाखों लोग की सिंदगी बजा सकती है और आपको एक महान इंसान मना सकती है ये एक एडवाइस चंद्रगुपत मोहरे एक बरिक लड़की से अल्टरेक्ट होने लगते है उनके बन में भी एक अजीब से फिलिंग आने लगती है उन फिलिंग्स की वेज़े से वो अंतर इंदर तड़पने लगते है और तभी उन्होंने ये बाद आचारी चानक्य को बताई और आचारी चानक की इस प्रकार की चंद्रगुपत इसमें तुमारी कोई गल्दी नहीं है मेरे तुम्हें कई सारी विध्याई सिखाए लेकिन अपने मन को कंट्रोल करने के लिए मैं तुम्हें कोई ग्या नहीं दे पाया और खासकर इसी सम्वेदेंशिल फिलिंग्स को समानने के बारे में क्योंकि इस फुरी यूनिवर्स का और कणित का ग्यान तो आपको कितबों में मिल जाएगा लेकिन हमारे माइन के अटेज्मेंट से जो फिलिंग्स आ रही है उसे सिरफ एक्स्पिरियंस करकी ही समझा जा सकता है और तभी आचारी चाण के कहते हैं कि मेरा ये मानना है कि बच्चे को एक से पांस साल तक अपने दिल का टुकड़ा मान कर उसे बहुत प्यार करना चाहिए और फिर अगले पांस साल उसे कड़े अनुशाशन और डिसेप्टिन में रखना चाहिए और जब वो सोला सल का हो जाए तब उसे अपना दोस्त बनाना चाहिए तो अब तुम मेरे दोस्तों जंत्रगप्त और मैं तुम्हें अपने एक्स्पिरिंस के दम पर तुमारे मन को इन फिलिंग्स और डिसेट्शन से बचने का तरीका बता सकता हूँ अभी तुमारे दिल में एक अलगी पेन हो रहा होगा और अजबसी फिलिंग्स हो रहे होगी इसी फिलिंग्स यो कि आज तक तक तुमको कभी नहीं होगी तुमको लग रहा होगा कि दुन्या में सिर्फ मुझे ही इतनी बड़ी फिलिंग्स और पेन हुआ है लेकिन ये सिर्फ एक साधर्ण सा आकर्शन मातरे एक पुरुष का स्त्री के लिए आकर्शन एक बोई का करल के लिए अट्रेक्शन लेकिन अगर इस अट्रेक्शन को और इसके प्रभाव को कम नहीं किया गया तो इसके बहुत बुरे रिजल्ट हो सकते है एक बात हमेशे याद लगना, कि दुनिया में आत्मी ख्यान से बड़ा, कोई भ्यानन नहीं कामुकता से बड़ी, कोई ग्यादी नहीं यानि कि सेश्वलिटी से बड़ी, कोई प्रबलम नहीं और शायरीक आकर्षन से बड़ा, कोई शत्रून नहीं तभी चंद्रगप ताचारी चानेक के से पुछते हैं कि क्या एक male और female का मिलना कोई पूरी बात है तभी चानेक के ने खाथ बिल्कुल भी नहीं एक normal इंसान के लिए ये बिल्कुल normal है लेकिन जिने महान बनना है जिनोंने अपने लिए महान लक्षन इर्धारित किया है उनके लिए ये भोती खातक होगा ये तुम्हें अंदर से खोकला करतेगा जिनके मन पर लव, attachment और attraction ने डेरा जमा रखा हो वो अपने करतेवे का पालं करने में और समर्थ हो जाते है वो हमेशा इंजिक्योर रहेगा ये किसी किसान, बिजनसमेर या पर एक नॉर्मल इंसान के लिए साधान हो सकता है लेकिन जिसने अखंड भारत के समराट बनने का लक्षन इर्धारित किया हो उसके लिए प्यार, attraction, attachment, कामुकत, उसके बतन का कारण बनती है तबी चंद्रकुप्त ने पोचा, कि आचारी कभी कभी तो लगता है किस लक्ष को पानी के लिए अगर इतना बड़ा मुल्य नहीं चुकाना पड़ता तो तबी आचारी चानक के लिए कहा कि साधान मुल्य चुका कर अगर इतना बड़ा लक्ष मिल पाता तो कोई भी अखंड भारत का निर्मान कर लेता त्फिर ना तो किसी चानकी की जरूत होती और ना ही किसी चंदरकुप्त की अगर आप अभी तक इस उड़ी में बने हुए हो तो अब मेरी बात आप ध्यान से सुनो अगर आप नॉर्मल लाइफ ही जीना चाते हो तीस से चालेसे रुपे की जोफ या फिर कुछ छोटा मोटाई काम करना चाते हो तो ये चीज़ आपको इतना नहीं रोखेगी लेकिन अगर आपने अपने इस जिंदिगी में महान लक्ष का सफना देखा है रिचानक की जीने कहा कि ये सिर्फ एक साधरन सा आकर्शनमात रहें ये सिर्फ हर्मोंस का खेलें एक पर आप इसमें पढ़ गए किसी से अट्रेक्ट हो गए तो हर पल आपके मन में एक जिपसी फिलिंग उठने लएगी आप हर वक्ते इंसिक्योर होगे आप सब भूल जाओगे सिंदिगी आपकी है आपको ही तरह करना है कि आपको क्या करना है मुझे जितना बताना था वो में आपको बता देखा